दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों REET level 1 और क्लास नंबर 12 आज हम पढ़ेंगे। जो पिछले वीडियो थे उसके अंदर हमने जो आज तक के टॉपिक थे वो किए, उसके बाद हमने राष्ट्रपति पढ़ा, लोकसभा, राज्यसभा पढ़ा और आज हम पढ़ेंगे लोकसभा। तो भारतीय संविधान का आर्टिकल 81 कहता है लोकसभा होगी। लोकसभा को निम्न सदन कहा जाता है, अस्थायी सदन कहा जाता है, प्रथम चैम्बर कहा जाता है और लोकप्रिय सदन कहा जाता है। अस्थायी सदन इसलिए कहा जाता है दोस्तों, अगर बहुमत नहीं होता है, अगर सरकार फ्लोर टेस्ट पे पास नहीं होती या सरकार के पास बहुमत नहीं होता तो सरकार इसको जो संसद के अंदर अगर बहुमत गिर जाता है तो वो जो लोकसभा है वो भंग हो जाती है, जिसकी वजह से इसे अस्थायी सदन कहते हैं। और लोकप्रिय सदन इसलिए कहता है कि डायरेक्ट जो लोकसभा के सदस्य होते हैं उनको जनता द्वारा निर्वाचित किया जाता है, इसलिए लोकप्रिय सदन कहते हैं। इसके अधिकतम पाँच सौ बावन सदस्य हो सकते हैं, निर्वाचित 550 और मनोनीत 2 सदस्य होते हैं जिनको राष्ट्रपति महोदय मनोनीत करते हैं। राज्यों से 530 सदस्य आते हैं और यूटी यानी जो यूनियन टेरिटरी है यानी केंद्र शासित प्रदेश, उससे 20 सदस्य आते हैं। वर्तमान में जो कुल सदस्य है वो 543 हैं, निर्वाचित और मनोनीत दो सौ दो सदस्य हैं। राज्यों से 530 सदस्य आते हैं और 13 सदस्य यूनियन टेरिटरी से आते हैं, दिल्ली से 7 और अन्य से एक आध छः आते हैं, प्रत्येक से एक एक। अब इसमें कश्मीर के सदस्य भी, अ, शायद जोड़ दिए गए हैं, लेकिन अभी तक वो सदन में किस प्रकार है इसके हम चर्चा बाद में करेंगे। निर्वाचन सदस्यों का प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है first past the post system से, यानी जो सबसे अधिक मत लेता है वह चुना जाता है। निश्चित लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र होता है, तो जो लोकसभा का क्षेत्र होता है वो निश-, निश्चित होता है, जैसे बीकानेर निर्वाचन क्षेत्र, गंगानगर निर्वाचन क्षेत्र, इस प्रकार। इन निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन आयोग के द्वारा किया जाता है। तो इन जो निर्वाचन है इनका परिसीमन आयोग के द्वारा किया जाता है, यानी निर्वाचन आयोग के द्वारा किया जाता है। कार्यकाल 5 वर्ष होता है, आर्टिकल 83 के अनुसार इसका कार्यकाल जो है 5 वर्ष होता है। कार्यकाल पूरा होते ही लोकसभा स्वतः भंग हो जाती है, लेकिन राष्ट्रपति बीच में भी कार्यकाल पूरा होने से पहले भी भंग कर सकता है। तो दोस्तों लोकसभा जो है इसका कार्यकाल 5 वर्ष होता है, ये 83 कह रहा है, लेकिन राष्ट्रपति बीच में भी कार्यकाल पूरा होने से पहले इसको भंग कर सकता है। राष्ट्रकाल, राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति में एक बार में से एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। तो राष्ट्रीय आपातकाल अगर हो तो इसे एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। 1976 और 1977 के राष्ट्रीय आपातकाल के समय से बढ़ाया गया था। तो 1976-77 में जो अक-, आपातकाल लगा था उसके दौरान इसके कार्यकाल को बढ़ाया गया था।
लोकसभा की कौन कौन सी शक्तियाँ होती है? तो मंत्रिपरिषद केवल लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है, अर्थात विश्वास प्रस्ताव या तथा अप्रस्ताव विश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में लाया जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि जो लोक जो मंत्री है, चाहे वो मंत्री राज्यसभा का हो और चाहे वो लोकसभा का हो, वह लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है और इसका जो विश्वास प्रस्ताव या अविश्वास प्रस्ताव है वो केवल लोकसभा में लाया जा सकता है। लोकसभा अविश्वास प्रस्ताव पारित करके मंत्रिपरिषद को कभी भी हटा सकती है। अगर लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पारित होता है तो मंत्रिपरिषद को हटा दिया जाता है। निंदा प्रस्ताव और स्थगन प्रस्ताव केवल लोकसभा में लाया जा सकता है। तो दोस्तों निंदा प्रस्ताव या स्थगन प्रस्ताव भी केवल लोकसभा में ही लाए जा सकते हैं। धन विधेयक केवल लोकसभा में पेश किया जाता है, राज्यसभा पर कोई इस पर अधिक अधिकार नहीं है। तो दोस्तों जो धन विधेयक है वो सिर्फ लोकसभा में पेश किया जाता है, राज्यसभा को इस पर अधिकार नहीं है। राज्यसभा को लोकसभा जब धन विधेयक भेजती है तो उसको चौदह दिन का समय होता है उसके ऊपर संशोधन या कुछ आपत्ति करने का या कुछ मांग संशोधन करने का। उस पर भी राज्यसभा को अधिकार है कि वो राज्य लोकसभा को अधिकार है कि वो राज्यसभा की बात माने या नहीं माने। इसलिए वित्त के मामले में या धन विधेयक के मामले में लोकसभा बहुत ज़्यादा शक्तिशाली है। बजट पहले लोकसभा में पास किया जाता है, तो जब बजट पेश किया जाता है तो बजट भी पहले लोकसभा में ही पास किया जाता है, पेश किया जाता है, उसके बाद राज्यसभा में भेजा जाता है। अनुदान की मांगे भी पहले लोकसभा में पेश की जाती है। लोकसभा साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित करके राष्ट्रीय आपातकाल को समाप्त कर सकती है। एक महत्वपूर्ण बात है, लोकसभा साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित करके भी जो राष्ट्रीय आपातकाल लगता है उसको समाप्त कर सकती है। संयुक्त अधिवेशन के नियमों के संचालित होते हैं। जो संयुक्त अधिवेशन होते हैं, संयुक्त अधिवेशन यानी राज्यसभा व लोकसभा का अगर संयुक्त अधिवेशन होता है तो उस अधिवेशन को लोकसभा के नियमों से चलाया जाता है, यानी जो लोकसभा के नियम है वहां पे वो लागू होते हैं, राज्यसभा के नियमों से नहीं चलाया जाता। लोकसभा अध्यक्ष इसकी अध्यक्षता करता है। दूसरी महत्वपूर्ण बात है, संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा का अध्यक्ष करता है। संख्या बल के कारण संयुक्त अधिवेशन में लोकसभा अधिक प्रभावी होती है। तो दोस्तों संख्या बल अधिक है, लगभग दुगुना संख्या बल है, जिसकी वजह से लोकसभा अधिक प्रभावी रहती है। आर्टिकल 82 कहता है परिसीमन आयोग। परिसीमन आयोग का मतलब ये होता है दोस्तों को जो निर्वाचन क्षेत्र है उनको वापस रिवैल्यूट कर किया जाता है, उनकी वापस निर्धारण किया जाता है, वापस उनका सारा करके उनको बनाया जाता है। परिसीमन आयोग का गठन चुनाव आयोग के द्वारा किया जाता है। तो चुनाव आयोग जो है वो परिसीमन आयोग का गठन करता है। परिसीमन आयोग की सिफारिशों का न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। जो परिसीमन की सिफारिशें हैं उनको न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, यानी जो आयोग ने परिसीमन कर दिया वो मान्य होता है।
प्रति दस वर्ष के पश्चात परिसीमन आयोग के गठन का प्रस्ताव है, लेकिन अभी तक चार परिसीमन आयोग का गठन किया गया है। तो दोस्तों, वैसे तो जो परिसीमन आयोग का जो गठन है वो प्रत्येक दस वर्ष बाद किए जाने का प्रावधान है, लेकिन आज तक केवल चार बार ही परिसीमन आयोग का गठन किया गया है। पहला 1952, दूसरा 1962, तीसरा 1972, यानी तीन तो लगातार चले, बावन, बासठ, बहत्तर। लेकिन बहत्तर के बाद अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम 2002 में हुआ। और वर्तमान में जो हमारी सीटों का निर्धारण हुआ है, जो जो हमारी सीटें हैं लोकसभा की, वो 2002 के परिसीमन आयोग के अनुसार चल रही है। बयालीसवां संविधान संशोधन 1976, इस संशोधन में यह प्रावधान था कि 2001 तक लोकसभा की सीटों में किसी तरह का बदलाव नहीं किया जाएगा। तो 1976 का जो संविधान संशोधन हुआ था उसमें लिखा गया था कि 2001 तक लोकसभा की सीटों में संशोधन नहीं किया जाएगा। और फिर चौरासीवां संविधान संशोधन एट्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2001, यानी चौबीसवां संविधान संशोधन 2001 है, उसमें कहा है कि लोकसभा की सीटों में 2026 तक किसी तरह का बदलाव नहीं किया जाएगा। तथा इसमें परिसीमन आयोग के गठन का प्रावधान था जो राज्य के भीतर लोकसभा क्षेत्रों का पुनर्निर्धारण करेगा। तो दोस्तों, अब 2026 तक आपकी जो सीटें हैं उनमें कोई किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जाएगा। ऐसा चौरासीवां संविधान संशोधन जो 2001 में अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय आया था उसमें कहा गया है। उसके पश्चात परिसीमन आयोग का गठन किया जाएगा और सीटों का पुनर्निर्धारण किया जाएगा। लोकसभा सीटों में राज्य की सीट में कोई बदलाव नहीं किया जाना है। एस सी एस टी के लिए आरक्षित सीटों का जनसंख्या के साथ समायोजन करना, यानी एस सी एस टी की उनकी जनसंख्या के अनुसार सीटों का समायोजन किया जाएगा। 1991 यानी उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के आधार पर लोकसभा सीटों का पुनर्निर्धारण किया जाना था। सत्यासीवां संविधान संशोधन, सत्यासीवां संविधान संशोधन कहता है चौथे परिसीमन आयोग द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के आंकड़ों की बजाय 2001 के आंकड़ों का प्रयोग किया जाना चाहिए। तो दोस्तों सत्यासीवां संविधान संशोधन कहता है कि उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के बजाय 2001 की जनगणना के आंकड़ों के आधार पर पुनर्गणना करना चाहिए। 2002 में चौथा परिसीमन आयोग का गठन किया गया था, जिसके अध्यक्ष जस्टिस कुलदीप सिंह ने अध्यक्षता की। 2008 में इसने अपनी सिफारिशों की अनुशंसा दी तथा 2009 के चुनाव इन्हीं अनुशंसाओं के आधार पर किए गए। तो दोस्तों 2009 के जो लोकसभा के चुनाव हुए वो उनके अनुशंसा के आधार पर हुए। इसमें 22 राज्यों तथा दो यूटी दिल्ली व पुडुचेरी के लिए परिसीमन का कार्य किया गया था। छह राज्यों का परिसीमन नहीं किया गया था, जिसमें कौन से थे? जम्मू कश्मीर, झारखंड, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर व नागालैंड। इन राज्यों का परिसीमन नहीं किया गया था। एससी के लिए चौरासी तथा एससी की एसटी के लिए सैंतालीस सीटें आरक्षित की गई थी। राजस्थान के अंदर चार एससी की सीट है, बीकानेर, गंगानगर, धौलपुर, करौली व भरतपुर। व एसटी की सीट जो है तीन है, उदयपुर, बांसवाड़ा व दौसा। कुल सात सीटें रिजर्व है पच्चीस में से।
एससी के लिए सबसे ज़्यादा रिजर्व सीट जो है यूपी में है, उत्तर प्रदेश में है और एसटी के लिए एमपी में है, मध्य प्रदेश में। सदन का कार्यकाल, तो लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष है, लेकिन बहुमत प्राप्त करने की स्थिति में होता है, यह आर्टिकल 83 बताता है। आर्टिकल 84 सदन के जो सदस्य हैं उनकी योग्यता क्या होगी, तो वह भारत का नागरिक होना चाहिए। निर्वाचन आयोग द्वारा इस नियमित प्राधिकृत किसी व्यक्ति के समक्ष तीसरी अनुसूची में इस प्रयोजन के लिए दिए गए प्रारूप के अनुसार शपथ लेता है तथा प्रतिज्ञान करता है और उस पर अपने हस्ताक्षर करता है। तो दोस्तों जो सदन का सदस्य होता है सबसे पहले वह भारत का नागरिक होना चाहिए। उसके बाद निर्वाचन आयोग द्वारा इसके लिए जो प्राधिकृत व्यक्ति यानी जो अधिकृत व्यक्ति उसके सामने तीसरी अनुसूची में इसके प्रयोजन हेतु एक शपथ का प्रारूप दिया गया है, उसमें शपथ लेता है, वह अपने हस्ताक्षर करता है। वह राज्यसभा में स्थान के लिए कम से कम तीस वर्ष की आयु और लोकसभा के लिए पच्चीस वर्ष की आयु का हो। तो दो चीज़ें महत्वपूर्ण ध्यान रखनी है दोस्तों, राज्यसभा के लिए सांसद बनने के लिए तीस साल व लोकसभा के लिए पच्चीस साल की कम से कम योग्य आयु होनी चाहिए। उसके पास योग्यता है जो संसद द्वारा बनाएगी किसी विधि द्वारा उसके अधीन इस निमित्त विहित की जाए, यानी जो संसद के द्वारा जो बनाई गई योग्यता है उसको वो पूरा करता हो। अनुच्छेद पिचासी कहता है संसद के सत्र, कोई भी सदन के दो सत्र के बीच छह माह का अंतराल नहीं होना चाहिए, यानी छह माह के अंदर अंदर उनके जो है सदन चलना चाहिए, सदन सत्र चलने चाहिए। वर्तमान में दोस्तों तीन प्रकार के सत्र चलते हैं, एक तो बजट सत्र फरवरी, मार्च और अप्रैल में, दूसरा मानसून सत्र अगस्त और सितंबर में, और तीसरा शीतकालीन सत्र नवंबर व दिसंबर में। यानी इस प्रकार सदन चलता है, फरवरी, मार्च, अप्रैल, अगस्त, सितंबर, नवंबर व दिसंबर, यानी कुल सात महीने संसद चलता है, इसलिए इनमें छह महीनों का अंतराल नहीं आता। अनुच्छेद छियासी कहता है राष्ट्रपति सदनों में संसद संदेश भेज सकता है और अभिभाषण दे सकता है। तो अनुच्छेद छियासी राष्ट्रपति को अधिकार देता है। अनुच्छेद सत्यासी राष्ट्रपति का विशेष अभिभाषण आम चुनावों के बाद पहले सत्र में और प्रत्येक वर्ष में पहले सत्र में बजट सत्र में भाषण देता है राष्ट्रपति। अनुच्छेद अट्ठासी कहता है मंत्री व महान्यायवादी संसद के दोनों सदनों व संसदीय समितियों की कार्यवाही में भाग ले सकते हैं, लेकिन इस आधार पर उन्हें मत देने का अधिकार नहीं दिया गया है। तो दोस्तों जो मंत्री होता है वो लोकसभा या राज्यसभा अलग-अलग का सदस्य होता है, लेकिन वह किसी भी कार्रवाई में भाग ले सकता है, लेकिन उसको मत का अधिकार नहीं होता। यही चीज महान्यायवादी के लिए लागू होती है। प्रोटेम स्पीकर, लोकसभा के आम चुनाव के बाद राष्ट्रपति नवनिर्वाचित लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्य को लोकसभा की सदस्यता की शपथ दिलाता है तथा उसे प्रोटेम स्पीकर नियुक्त करता है। ये फ्रांसीसी परंपरा है। तो दोस्तों चाहे किसी भी पार्टी का हो, जो सबसे वरिष्ठ व्यक्ति होता है उसको प्रोटेम स्पीकर बनाया जाता है। प्रोटेम स्पीकर के दो कार्य होते हैं।
नंबर एक जो है वो है लोकसभा के सभी सदस्यों को शपथ दिलाना और दो नंबर लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव करवाना। स्पीकर के चुनाव के साथ ही प्रोटेम स्पीकर का पद स्वतः समाप्त हो जाता है। तो दोस्तों जैसे ही लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है वैसे ही प्रोटेम स्पीकर का पद समाप्त हो जाता है। लोकसभा अध्यक्ष की बात करें तो भारत में स्पीकर का पद सर्वप्रथम भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा सृजित किया गया। इसे मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहते हैं। यानी उन्नीस सौ उन्नीस में एक सुधार आया था भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, उदा उसके अंदर लोकसभा अध्यक्ष की व्यवस्था की गई थी। फ्रेडरिक वाइट इस पहले लोकसभा अध्यक्ष तथा सच्चिदानंद सिन्हा पहले उपाध्यक्ष थे, याद रखने की जरूरत है। उन्नीस सौ पच्चीस में Vitthal Bhai Patel central legislative assembly के अध्यक्ष नियुक्त किए गए थे। जी वी मावलकर प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष आज़ादी के बाद थे, ये महत्वपूर्ण है। जी वी मावलकर लोकसभा जो होने आज़ाद होने के बाद प्रथम अध्यक्ष थे। यह पद ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स के अध्यक्ष से प्रेरित है। इसके कार्य क्या होता है? लोकसभा की बैठकों की अध्यक्षता करता है, लोकसभा के नियमों को लागू करवाता है, लोकसभा सदस्य में यदि कोई नियमों का पालन नहीं करता तो सस्पेंड करता है, लोकसभा सदस्यता के लिए त्यागपत्र स्वीकार करता है, निर्णायक मत देने का अधिकार होता है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं लोकसभा अध्यक्ष इसका अंतिम निर्णय होता है, दल बदल के आरोपों में अंतिम निर्णय लोकसभा अध्यक्ष का होता है, ये लोकसभा की समितियों की अध्यक्षों की नियुक्ति करता है, अंतर्राष्ट्रीय संसदीय प्रतिनिधि दल की अध्यक्षता करता है, संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है। तो इसके बहुत सारे ये कार्य ये आपको याद रखने हैं। और अभी जो वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष है वो माननीय श्री ओम बिरला जी है, जो हमारे राजस्थान के कोटा जिले से आते हैं और अच्छा कार्य लोकसभा अध्यक्ष के तौर पे वह कर रहे हैं। और इससे पहले जो लोकसभा अध्यक्ष थे वो श्रीमती सुमित्रा महाजन जी थे और उन्होंने भी पाँच साल पूरा अच्छे से कार्य किया। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा लाइक कमेंट करके हमें बताइए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों में से शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।